दोस्तों कल banknifty के एनालिसिस में मैंने आपको दो साइकोलॉजिकल लेवल की सिचुएशंस बताई थी, जिसमें मैंने बोला था कि अगर banknifty कल इस तरीके से ऊपर जाता है या फिर स्टॉप लॉस लेता है, इंडिसीजन बनाता है और उसे ऊपर जाना है तो ऐसे चला जाएगा, ठीक है। अगर नहीं जाता है, मैंने ये भी कहा था कि अगर ऊपर से नीचे स्टॉप लॉस नहीं हिट करता है, इस तरीके से नीचे आता है, ऊपर जाएगा, फिर इस तरीके से, तो आपको समझ में आना चाहिए कि यहाँ पे डिमांड क्रिएट होगी। बिल्कुल जो भी लेवल्स मैं साइकोलॉजिकली यहाँ पे बताता हूँ, डिमांड और सप्लाई को ध्यान में रख के बताता हूँ। इसी हिसाब से आज banknifty यहाँ पे ओपन हुआ 43,148 पे। उसके बाद उसने इस तरीके से ऊपर गया, फिर यहाँ पे नीचे नहीं आया स्टॉप लॉस हिट करने के लिए, तो फिर ऊपर गया। फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जिस तरीके से वो उसने डिमांड क्रिएट की है, तो आप उसके लिए यहाँ पे इसके यहाँ यहीं से भी एंट्री ले सकते थे डिमांड के लिए। बस आपको ये देखते रहना होता है उसमें। देखिए यहाँ पे भी मैंने पहले साइंस ये देखिए यहाँ पे खींचे हुए हैं, पहले ही खींच के रखे थे यहाँ पे। तो इस हिसाब से आप इस तरीके से डिमांड में एंट्री लेते हो। तो आपको क्या लगता है कि मैंने यहाँ पे डिमांड में एंट्री ली होगी? तो नहीं दोस्तों, इस लेवल में मैंने कहीं पे भी एंट्री नहीं ली है, ठीक है। इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी थी फिर भी मैंने वहाँ पे एंट्री नहीं ली है। क्यों नहीं ली है तो ये मैं वीडियो में आगे बताऊंगा। वो इम्पोर्टेंट थिंग जो आप सभी को ध्यान में रखनी चाहिए, क्यों नहीं लेने चाहिए इस तरीके के रिस्की ट्रेड्स, ठीक है। परफेक्ट कॉन्फिडेंस और कंफर्मेशन के बाद जो आप ट्रेड लेते हो उसमें आपको लॉस हो ही नहीं सकता, ठीक है। आप ट्रेड लगा के आराम से कहीं भी, भी जा सकते हो, आ सकते हो, इतना कॉन्फिडेंस आपको उसमें आना चाहिए, तभी ट्रेड लेना चाहिए। तो दोस्तों मैं हूं श्रीशैल और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel trade with attitude में। आज हम देखेंगे banknifty में, पहले तो आज मैं आपको यहाँ पे समझाऊंगा कि किस तरीके से मैंने ट्रेड लिया, ठीक है, और उसके बाद मैं आपको समझाऊंगा साइकोलॉजिकल levels कल के लिए banknifty में क्या हो सकते हैं और कुछ सपोर्ट और रेजिस्टेंस वाली लेवल्स। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों इस लेवल पे मैंने बिल्कुल भी ट्रेड नहीं लिया। उसके बाद मार्केट में वेट करता रहा, क्योंकि मैं हमेशा आपको आप 15 मिनट में चलते हुए पे आपको बताता हूँ कि मैं हमेशा आपको बताते रहता हूँ कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। इस हिसाब से ये हमारे सपोर्ट के ऊपर चला गया था, तो मुझे पता था कि सपोर्ट के ऊपर जाने के बाद वहाँ पे सप्लाई जनरेट होना चाहिए। सप्लाई जब जनरेट होगा उसी वक्त हमें कंफर्मेशन लेकर एंट्री करनी चाहिए। अब और एक चीज़ आपको बताता हूँ कि जैसे ही सप्लाई या फिर डिमांड जनरेट होता है तो आपको तुरंत एंट्री नहीं करनी होती है, तो कहाँ पे एंट्री करनी होती है ये भी आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा।
देखिए जैसे सप्लाई यहाँ पे जनरेट हुआ, हमने यहाँ पे लाइन खींची। अब हमारे लिए सप्लाई का कंफर्मेशन कब होगा, जब इस तरीके से ऊपर जाने के बाद, ठीक है, अगर वो इस लेवल को ब्रेक ना करते हुए घूमता है, ठीक है, और नीचे आता है, ठीक है, तभी हमें सप्लाई में एंट्री करनी होगी। अगर आप चाहे तो यहाँ पे भी कर सकते हो, या फिर इस तरीके से दोबारा घूमने के बाद अगर वो ऊपर नहीं जा रहा है तो इसमें भी कर सकते हो। तो ये वाली जो लेवल है वन मिनट में, ये बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस से आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हो। मतलब कहा सेकंड, सेकंड वाली जो लेवल बनती है, मतलब देखिए यहाँ से सप, यहाँ से तो डिमांड था, उसके बाद पहली बार घूमा, ठीक है, तो उसके बाद ऊपर गया, लेकिन फिर नीचे आया। अब ये तो ठीक है यहाँ तक नीचे आया है, अगर यहाँ से घूमता है और इस लेवल को ब्रेक नहीं करता है और यहाँ से नीचे की तरफ घूमेगा, तो इसमें जो आप लोगे, मतलब पहला दूसरा, दूसरे में लेना है आपको, ठीक है, दूसरे में लेना है तो आपको यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता है। कॉन्फिडेंस से आप यहाँ पे ट्रेड लें। किस तरीके से अब मैं समझाता हूँ आपको। यहाँ पे देखिए, ध्यान से देखिए हर एक चीज़ को। देखिए यहाँ पे आया, यहाँ से घूमा, ये हो गया पहला। अब हम इसके नीचे जब मार्केट चला जाएगा, ठीक है, तो देखेंगे, उसके बाद हम सोचेंगे उसमें एंट्री लेनी भी है या नहीं। अब इस ओवरऑल सभी सिचुएशन को इकट्ठा करते हैं और यहाँ पे हो गया दूसरा, ठीक है। अब ये दूसरा जो लेवल बना है वो उसके नीचे बना है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ है देखें, दूसरा लेवल जो बना है, देखिए यहाँ से नीचे आया, यहाँ तक गया है, तो इसने इस लेवल को भी ब्रेक नहीं किया और यहाँ से जब घूमा है इस तरीके से, तो हमें इसमें एंट्री लेने में कोई भी दिक्कत नहीं। देखिए कहाँ से कहाँ तक आ गए। तो ये वाली जो लेवल होती है ना, वो बहुत ही ज़्यादा शानदार लेवल होती है। अब ये डिमांड में भी समझाऊंगा आपको, ठीक है, इसी चार्ट में नहीं, कहीं पे भी समझाऊंगा, कोई भी चार्ट में हम रैंडमली जाएंगे वहाँ पे समझाऊंगा आपको, ठीक है। देखिए डिमांड में भी देख लीजिए आप, पहले तो यहाँ पे आइए, डिमांड कंफर्म कैसे होती है, यहाँ पे शुरू हो गई डिमांड, ठीक है, तो यहाँ पे उसने पहला, ठीक है, ये हो गया पहला, इसके ये एक, ये दूसरा, ठीक है। अब ये यहाँ पे तीसरी, मतलब दूसरी बार, दूसरी बार जब ये ऐसे घूमा है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे, तो ऐसे लेवल में आपको एंट्री लेना है। ये देखें, ये लेवल छोड़ दो, जब पहले बार घुमा वो छोड़ दो, उसके बीच में वाली छोड़ दो, तो ये जो लेवल है उसमें घुसना है। जैसे कि मैंने कहा कि ये लेवल छोड़ दो, ठीक है, पहली, उसके बाद ये लेवल छोड़ दो, कौन सी, ये वाली, ये वाली भी छोड़ दो, और ये वाली में घुसना है, तीसरी वाली में घुसना है। तो अगर इस तरीके से करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो सकता है। आप एक और एक चार्ट पे जाके आपको समझाऊंगा, किसी भी चार्ट पे जाइए, ये काम करता है। देखिए अब यहाँ पे देखिए ये डिमांड शुरू हो गई। एक्चुअली डिमांड कहाँ पे शुरू हो गई है, देखिए ये इस लेवल से शुरू हो गई, समझ लीजिए। यहाँ से यहाँ गया, पहला हो गया, फिर हो गया दूसरा यहाँ से, ठीक है। अब आपको तीसरा जो बनेगा ना, तीसरा जैसे कि यहाँ से जैसे घूम रहा है तो इसमें एंट्री कर लो, फिर देखो कहाँ से कहाँ तक गया है मार्केट, कहाँ से कहाँ तक गया। तो अब इसे भी चार्ट, किसी भी चार्ट पे देखिए, समझ लीजिए इसे कहीं पे भी देखिए, आपके लिए काम करेगा। लेकिन हमारे दोस्तों को इतनी जल्दी होती है कि जैसे ही घूम जाता है और इसे मैं ले लेता हूँ, इसे मैं ले लेता हूँ। इसमें दिक्कत क्या होती है दोस्तों, इसमें दिक्कत ये होती है कि यहाँ से लेने में भी कोई तकलीफ़ नहीं है, लेकिन अगर यहाँ से नीचे गया तो क्या करोगे, या फिर दूसरे में ले लो, यहाँ से नीचे गया तो क्या करोगे, तीसरे में ले लोगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाली दिक्कत नहीं होती है। कौन सी, जो डिमांड कंफर्मेशन के लिए ये जो सेलिंग होती है ना, वो तीसरे में नहीं होती है। देखिए यहाँ पे कहाँ पे सेलिंग हुई है क्या, बिल्कुल भी नहीं हुई है। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट होना या फिर वेट करने की कोई दिक्कत ही नहीं होती है। तो इस बात को ध्यान में रखिए आप, ठीक है। अब ये तो आपको मैंने साइकोलॉजी लेवल पे ये भी समझा दिया, अब यहाँ पे समझाता हूँ थोड़ा सा कल के लिए साइकोलॉजी भी समझाता हूँ कि और सप्लाई और resistance और सपोर्ट के बारे में भी यहाँ पे थोड़ा सा समझाता हूँ। वीडियो को बिल्कुल पूरा देखते जाइए, क्योंकि अगर बार बार वीडियो देखोगे, देखिए ये मैनुअल लेवल पे निकाल रहा हूँ मैं आपको, ये हो गया रेजिस्टेंस और ये हो गया सपोर्ट, ठीक है। और पुल बैक भी यहीं पे निकालेंगे, पुल बैक ये है और पुल बैक को रेड करेंगे। अब देखिए दोस्तों साइकोलॉजी लेवल पे पहले यहाँ पे समझाता हूँ banknifty में क्या हो सकता है। कल banknifty आपको ओपनिंग में शायद थोड़ा सेलिंग दे, फिर ऊपर जाए, इनडिसीजन करे, या फिर अगर उसे ऊपर नहीं गया, ठीक है, इस तरीके से आया नीचे, तो फिर ये देखिए तो आपको इसी तरीके की रैली देगा, मतलब सप्लाई देगा, ठीक है। लेकिन अगर नीचे जाके यहाँ पे आता है, स्टॉप लॉस हंट करता है, अगर नीचे जाना है उसे, तो इस तरीके से ये से ऐसे जाएगा। तो इस अगर स्टॉप लॉस हंट करता है तो नीचे तुरंत नहीं आएगा, पहले बाइंग की रैली देगा फिर नीचे आएगा। अगर ओपनिंग में बाय करता है, बाइंग की रैली देता है और स्टॉप लॉस नहीं हंट करता है, तो फिर इस तरीके से डिमांड बना के ऊपर चला जाएगा, ठीक है। लेकिन ओपन होता है, स्टॉप लॉस हंट करता है, अब उसे ऊपर जाना है तो ऐसे तुरंत नहीं जाएगा, थोड़ा सेल देगा, फिर बाय करते करते ऊपर चला जाएगा। ये तो हो गया साइकोलॉजिकल लेवल, आप यहाँ पर समझ जाइएगा। तो कल ज़्यादा से ज़्यादा ऐसा हो सकता है कि ओपनिंग में सेलिंग दिखाए और फिर बाद में बाइंग दिखा सकता है, ठीक है, आपको ट्रैप कर सकता है। अब कल अगर देखिए banknifty, जैसे मैंने पहले कुछ दिनों के आ, कहा था कि 43,300 के ऊपर जाने के बाद banknifty में आपको बाइंग की रैली दिखाई सकती है। और अगर कल के लिए यहाँ पे सस्टेन करता है, नीचे नहीं आता है 43,300 के, तो आपको वो रैली कंटिन्यू होती हुई दिखाई दे सकती है। यहाँ पे बाइंग की ज़्यादा रैली दिखाई दे सकती है, बहुत ज़्यादा बाइंग दिखा सकते हैं मार्केट में। फिर यहाँ पे देखिए अगर उस लेवल गैप अप गैप डाउन होता है और 43,150 के नीचे जाके सस्टेन करेगा तो आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा सेलिंग की रैली दिखाई देगी। देखिए दोस्तों, मार्केट में बहुत ज़्यादा ट्रैपिंग होती रहती है। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि तीसरे लेवल पे आपको एंट्री करनी चाहिए, पहले दो लेवल में आप ट्रैप हो सकते हो। तो ट्रैपिंग में आप कैसे फंसना नहीं चाहते हैं, अगर नहीं चाहते हैं और उससे कैसे बचे ट्रैपिंग से, तो इसके लिए भी मैंने एक अच्छा वीडियो डाला है। वो वीडियो मैं अभी इसी वीडियो के एंड में रखूँगा, वो भी वीडियो आप बिल्कुल स्किप ना करते हुए पूरा देखिए, आपके ट्रैपिंग के सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, जल्दी एक अच्छी वीडियो के साथ आप सभी से मुलाकात होगी। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। Thank you very much, bye bye दोस्तों।